हेलो एब्रीवान मैं हुझ जैश राजगोर और स्वागत है आप सभी का इस नए इंप्रस्टिंग यूट्यूब वीडियो में दोस्तों हम पढ़ रहे हैं क्लास 11th का एकोनॉमेक्स और हम पहुँच चुके हैं दोस्तों चाप्टर नंबर 6 पर यह है पॉपुलेशन इन इंडिया का लेक्चर नंबर 1 जियां दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो जरूर से सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन दबाईए क्योंकि यहां आपको लगातार ऐसे ही informative वीडियो मिलते रहेंगे आपको chapter wise playlist section में इस चैनल के मिल जाएगी जहां पर आपको economics, OCM के वीडियो मिलेंगे, IT के वीडियो मिलेंगे 12th standard के already हम सभी वीडियो डाल चुके हैं तो जरूर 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 चैनल पर अपना प्यार बरकरार रखी और जास ज्यादा students तक पहुँचाईए हम ऐसी वीडियो लगातार आपके लिए लेकर आते रहेंगे तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं population in India आबादी बढ़ती जारी है, बढ़ती जारी है, बढ़ती जारी है, रोके रोके नहीं रही है और दोस्तों यही सत्य है हमारा, याद रखिए कि भाईया, 2011 census के अनुसार हम चाइना से पीछे हैं, यानि नंबर दो की country है और अब तो ऐसा लग रहा है, 2021 में जब census होगा, या 2022 में क्योंकि कोरोना की वेसे तवाट डीले हो गया, तो जब भी अब census होगा, तो ऐसा लग रहा है, देंगे धो भी 50 चाइना को, क्योंकि इतना जादा population हमारा बढ़ा है, पिछले कई वर्षों में की लगातार बढ़त किये, तो दोस्तों जब बात करते हैं हम population की, तो ये एक asset है, एक बहुत ही important element है किसी भी economy के growth के लिए, जिया दोस्तों अगर आपका देश तरक्की करना चाहता है न, तो population के बलबूते पर ही कर सकता है, उसकी आबादी, उसकी manpower, उसकी labor force के उपर ही कर सकता है, India is a developing country, the rate of economic development of a country depends on its quantitative and qualitative growth which can be measured in terms of population, national income, per capita income, जी हां दोस्तों, क्या quantity है और क्या quality growth है, क्या सिर्फ आप संख्या में बड़े बन रहे हैं, या वाकई में आपकी quality भी improve हो रही है, ये ही आपकी देश के growth को define करता है, और इसमें population का growth, national income का growth और आपके देश के individuals की income कितनी है न, वो ये सारी population, national income और individuals income ये तैह करते हैं आपके overall economy का growth, दोस्तों, population refers to the number of people living in an area at a given point of time, population of India is measured once in every 10 years, हर 10 साल में ये measure किया जाता है, आखरी बार 2011 में हुआ था, उसके अनुसार 2021 में होना चाहिए था, लेकिन अभी corona crisis के वज़े से थोड़ा सा delay हो गया है, according to 2011 census, इंडिया's population was 121 करोड़, जी हाँ दोस्तों, करीबन 700 करोड़ का देश है हमारा, इंडिया ranks second in the world next to China, तो ये था introduction दोस्तों, और इसी से हम अंदाजा लगा सकते हैं, कि हमारे देश की आबादी जो है, दिन दवगनी, चार चावगनी, बस बढ़ते ही जा रहे हैं, लेटा पाटा आप, जी हां दोस्तों, यहां पर एक और खास बात आपको जाननी जरूरी है, कि इंडिया has 17.5 साड़े 17 प्रतिशत, वर्ल्ड पॉपुलेशन जो है न, वो इंडिया में रहता है, यानि दुनिया की आबादी अगर 100%, यह साड़े 17 टक्का, यह इंडिया में रहता है, और इसके विपरीत, अगर दूसरी important बात देखें, तो इट occupies only 2.4% of world's land area, बहुत ना इंसाफी है धाई परसंट से भी थोड़ा सा कम लैंड हमारा है, और उस धाई परसंट से भी थोड़ा सा कम लैंड पे, साड़े 17 प्रतिशत आबादी रहती है, तभी तो लोकल ट्रीन में साचरा गर्दी है, चड़ने को जगा नहीं है, और यही problem में दोस्तों, इतना जादा population है, इतन ज़्यादा अबादी है, कम लैंड पर, बात करें दोस्तों, trends in population growth की, तो हमारा population जो है, यह शुरुवाती दौर में इतना ज़्यादा बूम नहीं हुआ था, लेकिन आजादी के कुछ सालों बाद, population explosion का सामना हमारे देश ने किया, India's population is very large in size, it is growing rapidly, information regarding the size, structure and other characteristics of India's population is obtained through census survey, यानि males की संख्या क्या है, females की संख्या क्या है, क्या characteristics है, क्या खासियत है, कौन से area में ज़्यादा population है, कहाँ पर ज़्यादा population नहीं है, यह सारी जानकारी census survey से ही मिलती है, दोस्तों हमारे पास एक important chart है, एक table है, जिसकी जरीए आपको trends, population growth के पता चलते हैं, जैसा कि यह table आप यहाँ पर देख रहे हैं, दोस्तों, आप देख सकते हैं, 1911 से लेकर, आज 2011 तक का अगर हम देखें यह trend, तो इसमें आप आबादी की संख्या देख सकते हैं, population in crores देख सकते हैं, और average annual growth कितना हुआ है, वो भी आप समझ सकते हैं, शुरुआद हमने census की की थी, 1911 से, और 1911 के अंदर जो पहली बार census हुआ, तो यहाँ पर 25 करोड की आबादी देखी गई, इसके बाद जब 1921 में किया, तो 25.1, यहाँ पर एक अजीब और गरीब साल इसे मारा जाता है, क्योंकि 25.2 से आबादी थोड़ी कम हो गई, उस जमाने में famines, floods, earthquakes, natural calamities, diseases का widespread हुआ करत इदी, hospitalization, facilities कम होने की बाई से, population इदर कम हो गया था, 25.2 से 25.1 हो गया था, minus 0.03 का growth rate था, लेकिन उसके बाद दोस्तों, अगर हम देखें, अगले 10 साल जो थे, धमा चोकडी वाले थे, 1931 में population बढ़ा, 25.1 से 27.9 तक पहुँच गया, 1.0 का growth rate देखा गया, ऐसे ही लगाता निरंतर अब हम देखें, तो हमारा population निरंतर बढ़ता रहा, 1931 के बाद कभी पीछे मुड़के नहीं देखा है, और यहां पर दोस्तों, 1961 की अगर मैं बात करूँ, तो 43.9 करोर हो गया, और उसके बाद अगर मैं बात करूँ, 2001 की, तो 100 करोड की आबादी हमने पार कर ली थ जो था, वो अब बढ़ता ही जा रहा था, यहां पर बात करें, 2011 की दोस्तों आखिर में, तो 121 करोड की आबादी देखी गई, और दोस्तों, यहां पर 1.9 से थोड़ा सा slowdown हमने देखा, population explode हो रहा था, लेकिन 1.9 से growth rate थोड़ा सा कम देखा गया, 1.4% का in 2011, तो उमीद करत दोस्तों, यह trends आप आपको आकड़े जो थे, वो कुछ हद तक समझा रहे होंगे, चली अब इसे point wise समझ लेते हैं, ताकि इसे समझने में तुड़ी और जादा clarity मिले और आसानी मिले, दोस्तों बात करें, trends in population growth की, तो कुलमिलागर की 6 points यहां पर आपको समझने हैं, इस chart स 21 के बीच अगर आप देखें, तो population में marginal यह थोड़ा सा decline देखने मिलता है, बात करें year of great divide की, तो यह है अगला point यहां पर 1921 को, in 1921 को great divide का year माना जाता है, क्यों? यह आगे हम इसी वीडियो में देखेंगे, इसके अलावा then there was a positive growth rate in 1931 to 41, increase in population 51 onwards, population explosion हुआ 1971 से 2001 के बीच और आखिर में slow down on population growth rate 2001 to 2011, तो यही points हैं और यही है trends in India's population growth, तो चलिए अब हर point को बारी की से समझ लेते हैं, तो दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले important point की यह है, marginal decline in population, 1911 और 1921 के बीच, दोस्तों there was a marginal decline in population from 25.2 crores in 1911 to 25.1 crores in 1921, तो यह point में कमी क्यों आई, क्यों आई भया, thus there was a negative growth rate due to उस जमाने में there was a spread of epidemics such as influenza, cholera, plague, malaria, etc. इन बिमारियों के इलाज बहुत मुश्किल, बहुत हद तक तो नहीं ही थे और ऐसे में कई जाने गवानी पड़ी और इसलिए population का growth rate जो था वो कम था, यहां पर decline देखा गया marginal तौर पर, यह था पहला census जहांपर 1911 से 1921 में यही देखा गया कि there is a marginal decline in the population, बात करें दोस्तों, year of great divide की तो यह important trend है जो हमें समझना है, the decadal growth of population was negative during 1911 and 21, लेकिन इसके बाद क्या हुआ, तो after 1921, there was a continuous increase in population, इसके बाद अपना growth जो है वो बढ़ता रहा, hence the census commissioner of India had designated the year 1921 as the year of great divide, यानि शुरवात में कमी देखी गई लिए उसके बाद, 1921 से कभी कमी population में नहीं देखी गई, and that is why this year is a year of great divide, बात करें दोस्तों अगले points की, तो यहाँ पर आसान सा point है, positive growth rate, तो अब निरंतर हम आगे बढ़ते जा रहे थे, हमारी आबादी बढ़ रही थी, हम एक विक्सित देश बनने की होड में लग चुके थे, और आज भी हम developing country हैं, लेकिन कोशिश हैं, आज भी जा रही है, हमारा growth rate जो है, वो अब positive growth rate है, 1931 से 1941 का यह दौर, जहां India recorded an annual growth rate around 1 to 1.3% during this period, यह जो period था, यहाँ पर population का annual growth rate positive माना जाता है, बात करें दोस्तों अग population explosion, एकदम फट के बार आया है population, यहाँ दोस्तों 1971 से 2001 की बात हो रही है, during this period, India experienced population explosion, because during these three decades, annual population growth was more than 2%, यह जो दो दशक थे, यह जो साल थे, इसमें 2 प्रतिशत से भी ज्यादा, double population जो है, बड़ा है, और यहाँ बर population explosion, अब हमारे से समला भी नहीं जा रहा है, इतना population बढ़ चुका है, बात करें दोस्तों, beach वाले period की, 1951 onwards, यह increase actual में शुरू हुआ था, between 1951 to 1971, population increased from 36.1 crores to 54.8 crores, तो यहाँ पर जो population का increase था, वो जादा था, this shows that after independence, there was tremendous rise in population, यहाँ आजादी के बाद, population बढ़ा ही है, करने slowdown की, जो आखिर में देखा गया, जहाँ slowdown in population growth rate was seen, 2001 से 2011 तक का यह period जहाँ पर बढ़ा तो है आबादी, बढ़ी तो है, लेकिन पहले के मुकाबले कम बढ़ी है, there is an indication of slowdown in growth rate of population from 1.9% in 2001 to 1.4% in 2011, यहाँ यहाँ पर slowdown देखा गया है, कमी देखी गई है, this shows that the average annual growth rate is declining, तो यहाँ पर population बढ़ा तो है, हमारी आबादी overall तो increase हुई है, लेकिन decline percentage में जरूर देखा गया है, बात करें दोस्तों, इन ही trends की, तो यह question जो है, exam में पूछा जा सकता है, आपके terminal exams होगे रहे हैं, तो जरूर इन 6 points को note down कर लीजिए, और stable के जरीए से पढ़ने ही कोशि कीजिए, पढ़ना काफी आसान हो जाएगा, 6 points कुल मिला करके marginal decline in population, year of grade divide, positive growth rate, increase in population, उसके बाद दोस्तों, population explosion और slow down on population growth rate, तो उमीद करता हूँ दोस्तों, यह सारे points आपको समझ आया होंगे, जरूर यह नहीं note down कर लीजिएगा, हम ऐसे ही videos लगातार आपके लिए लेकर आ झाल